Hello friends, welcome to tiny garden. तो दोस्तों, इस दीवार पर झूलते हुए dolls आप मेरी काफ़ी सारी वीडियोस में देखते हैं। तो कई बार मेरे सब्सक्राइबर फ्रेंड्स मुझसे पूछते हैं कि ये आपने किस चीज़ से बनाए हैं। तो दोस्तों, ये बने हैं egg carton से, जो कि कागज़ का होता है। कई लोगों का कहना है कि क्या ये बारिश और हर मौसम में यहीं पर लगे रहते हैं, बारिशों में ख़राब नहीं होते? तो हाँ, ये एक साल से यहीं पर लगे हैं। इन्हें पहले मैंने जो है कहीं और लगा रखा था, लेकिन एक साल से मैंने इनको यहीं पर हैंग कर रखा है। तो दो बारिशों का मौसम ये झेल चुके हैं और ये बाहर ही रखे हुए हैं। इन्हें बने हुए तो करीब करीब डेढ़ साल से ज़्यादा ही हो चुका है। तो अभी आप देख रहे हैं कि कुछ कुछ थोड़े से इनके कलर डल हो गए हैं। अब डेढ़ साल से धूप बारिश सब कुछ सह चुकने के बाद तो इनका कलर जो है डल होना स्वाभाविक है। तो मैंने सोचा क्यों ना मेरे व्यूवर्स को जब ये इतने प्यारे लगते हैं तो मैं इनको रिपेंट करके फिर से लगा दूँ। और बहुत सारे मेरे मित्र कहते हैं कि आप इन्हें हमें बनाना भी सिखाएं। तो दोस्तों, इन्हें बनाना बहुत ही आसान है। आज मेरा इनको रिपेंट करने का काम भी हो जाएगा और हम बनाना भी सीख लेंगे। इन पर कौन सा कलर करना है वो भी मैं आपको दिखाऊंगी, क्योंकि कलर को लेकर काफ़ी सारे लोगों के क्वेश्चन रहते हैं। इन dolls के अलावा लगे हाथ दो छोटे छोटे सुपर ईजी DIY भी आज हम बना लेंगे, वो भी बचे हुए egg carton से। तो आप देख रहे हैं किसी की गर्दन टूट गई है, किसी का थोड़ा सा कलर जो है वो उतर गया है। तो आज हम इन सबको ठीक करने वाले हैं और नए भी कुछ हम बनाने वाले हैं। तो चलिए वीडियो शुरू कर। तो इस DIY के लिए हमें चाहिए egg carton, जो कि ये कागज़ की होती है। अगर थोड़ी नई होगी ना तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, वो थोड़ी सख्त होती है। और देखिए, काम शुरू किया नहीं कि ये शैतान हाजिर और ये मेरी फाड़ के ही मानेगा। स्टीफू मान, स्टीफू मान जा, नहीं फाड़ फाड़ ही दी, बिल्कुल ही फाड़ दी। चलो कोई बात नहीं, काम तो मेरा चल ही जाएगा। तो ये देख लेते हैं, एक साइड से ये राउंड होती है और एक साइड से थोड़ी पॉइंटेड होती है। तो आप जो भी मर्ज़ी जिस साइड से आप बनाना चाहते हैं, तो मैं आपको काट के दिखाती हूँ। जो भी आपको शेप अच्छी लगे आप उसी साइड से वो बना सकते हैं। तो देखिए, ये राउंड वाली हो गई और ये है पॉइंटेड वाली। तो इसको भी मैं काट के आपको दिखाती हूँ। तो ये हो गई पॉइंटेड वाली। इस तरह से हमने पांच पीस लेने हैं। तो ये मैंने पांच पीस ले लिए हैं। तो मैं इसकी जो हैट बनाऊंगी ना, तो वो मैं थोड़ी राउंड लूँगी, क्योंकि हैट थोड़ी बड़ी होती है फेस से। तो इसको मैं इस तरह से थोड़े थोड़े कट दे रही हूँ ताकि ये हैट की शेप लगे, और इस तरह से इसको मोड़ रही हूँ थोड़ा सा। तो देखिए, जब हम फेस इसके अंदर लगाएंगे ना तो ये कुछ इस तरह से लगेगा। तो ये फेस नीचे आ जाएगा और ऊपर ये हैट है। तो देखिए, बचे हुए जो कार्टन है उससे मैंने एक शेप ड्रॉ की है। तो आपको क्या नज़र आ रहा है इसमें? एक टेडी बियर नज़र आ रहा है ना। देखिए, इसके ये दो कान हैं, ये इसका मुंह है, इसके दो हाथ हैं, ये इसकी टमी और ये इसके दो पैर। तो ये बन जाएगा एक टेडी बियर। तो इसको मैं कट कर लेती हूँ, बड़ी सावधानी से आप इसको कट कर लें।
और फिर आपको नज़र आएगी एक टेडी बियर की शेप। तो इस तरह से ये कट गया है। दूसरी जो मैं शेप काट रही हूँ वो आपको क्या नज़र आ रही है, देखें ये फेस है, ये दो हाथ, दो इसकी टम्मी, दो पैर और पूंछ। तो ये एक टर्टल बन गया है। तो ये मेरा थोड़ा सा ना सॉफ्ट सा हो गया है, अगर आपके पास थोड़ा नया है ना तो बहुत अच्छा सा इसका शेप आ जाएगा। तो अब आता है इसका मेन पार्ट कि बारिशों में ख़राब क्यों नहीं होता, तो उसका रीज़न है ये वाइट सीमेंट। तो आपको पता है कि ये कागज़ का है, तो जब हम इसमें कलर करेंगे तो कलर जो है ये सोख लेगा और बहुत ही कलर जो है ना डल से दिखेंगे। और जब हम इसको बारिशों में बाहर रखेंगे तो ये कागज़ है तो गल जाएगा। तो हम करेंगे एक पतली सी लेयर वाइट सीमेंट की। तो ये मैंने घोल लिया है, लेकिन अभी ये बहुत ज़्यादा सख्त है, हमें करनी है पतली सी लेयर। तो इसमें मैं थोड़ा सा और पानी मिलाऊंगी और इसको थोड़ा सा और पतला कर लूँगी। तो इसको मैंने थोड़ा और पतला कर लिया है, इससे भी थोड़ा और पतला कर सकते हैं। और अब हम जो है अपनी लेयर चढ़ाएंगे इस पर। तो इसको मैं कर रही हूँ इस तरह से। हाँ, ये थोड़ा सा टाइम टेकिंग है और थोड़ा सा मैसी भी है, लेकिन अगर हमने बाहर रखने हैं अपना ये सब dolls वगैरह तो ये काम हमें करना ही पड़ेगा। ये लेयर चढ़ाने का एक फ़ायदा और है कि जब हम कलर करेंगे ना तो कलर बहुत ही खिल के नज़र आएंगे, बहुत ही उभर के नज़र आएंगे और डल से नहीं दिखेंगे। तो ये जो मेरा tortoise है और ये जो टेडी बियर है, इस पर भी मैं इसी तरह से लेयर चढ़ा दूँ। वाइट सीमेंट की लेयर चढ़ाने के बाद हमने उसे सूखने रख देना है, एक दो घंटे में वो सूख जाएंगे। उसके बाद आता है नेक्स्ट स्टेप। तो कलर करने से पहले हमें इस पर करना है प्राइमर। तो प्राइमर भी बहुत अच्छी चीज़ है, देखिए वो पानी को अंदर नहीं घुसने देता है। तो जो हम दीवारों पर करते हैं, देखिए ये एक्सटीरियर वॉल वाला है, तो ये आप ले सकते हैं, ज़्यादा महंगा भी नहीं आता है। तो अगर आपको वाइट सीमेंट की लेयर नहीं चढ़ानी ना, सिर्फ प्राइमर भी कर सकते हैं, ये भी थोड़ा सीमेंट का घोल ही होता है। तो देखिए अब मैं कर रही हूँ ये प्राइमर, तो थोड़ा सा मैसी है ये, लेकिन ये स्टेप्स तो हमें करने ही पड़ेंगे। तो देखिए इसके बाद मैं अपने ये टेडी बियर को और जो है मेरा टर्टल उसको भी मैं कर लूँगी। तो अब जो है ये सूख गए हैं प्राइमर करने के बाद भी। अब बारी आती है कलर करने की। तो ये भालू की जो है ना टमी को छोड़कर और इसके फेस को छोड़कर, वाइट छोड़कर बाकी में मैं ब्राउन कर लूँगी। तो आप स्क्रीनशॉट ले लें कहाँ कहाँ पर करना है, फिर आप कर ले कलर। तो ये सब मैंने ब्राउन कर लिया है इसमें कलर। तो अब ये थोड़ा थोड़ा शेप नज़र आ रही है एक टेडी बियर की। तो इसके बाद हम इसकी आइज़ वगैरह सब बना देंगे। बस ये ऑलमोस्ट कंप्लीट है, बहुत ही ईजी DIY है ये। और ये है tortoise. तो इसका जो है सिर्फ जो इसकी पीठ है ना उसको छोड़कर बाकी मैं ऑरेंज से कर रही हूँ। तो इस तरह से अब ये लग रहा है। प्राइमर लगाने के बाद वो भी सूख चुका है। अब बारी आती है कलर करने की। तो अपनी मर्ज़ी से जो भी आपको पसंद है वो कलर कर लें। तो ये फ्रॉक की लेयर्स हैं तीन, तो इसको भी मैंने डिफरेंट डिफरेंट कलर से कर लिया है। और अब बारी आती है कि कलर कौन सा करें। तो ये है फेविक्रिल का एक्रेलिक कलर। तो ये बड़ी बॉटल भी आती हैं और इस तरह से जो है छोटी बॉटल्स भी आती हैं।
तो जो भी आप लेना चाहें, और एक फैब्रिक कलर भी आता है तो उस वो और भी ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग होता है। तो ये सब मेरे कलर हो गए हैं, कुछ मैं अभी कर रही हूँ, तो जो भी आपको पसंद है। और इसी बीच जो मेरी पुरानी dolls हैं उनको भी मैं कलर कर रही हूँ जहाँ से उतर गया था। तो इस तरह से ये स्कर्ट की लेयर भी बन गई है, किसी में डॉट है, किसी में कुछ डिज़ाइन है। अब बारी आती है इन सब पार्ट्स को जोड़ने की। तो इसको हम एक मोटी सुई में धागा पिरो लेंगे, थोड़ा मोटा, और इनको बारी बारी से सबको जोड़ देंगे। तो देखिए इस तरह से ये जुड़ गया है। तो पूरा ये हो गया है। इसकी जो है आइज़ हम बाद में बना देंगे, धागा यहाँ से काट देंगे और इसमें भी दो नॉट लगा देंगे। तो यहाँ पर जो है ना कभी-कभी ये नॉट खुल जाती है, निकल जाती है, तो यहाँ पर हम या तो फिर ग्लू गन की मदद से या फिर किसी फेविकोल की मदद से यहाँ पर हम चिपका देंगे। और इसकी गर्दन भी हिलती रहती है तो उसको भी हम चिपका देंगे, थोड़ी देर सूखने देंगे। तब तक मैं अपना tortoise पूरा कर लेती हूँ। तो ये tortoise पूरा हो गया है, तो देखिए बड़ा गुस्से में है। और ये टेडी बियर भी पूरा हो गया है। ये भी बस मेरी ड्राइंग ऐसी ही है, अगर आपकी अच्छी है तो आप और भी अच्छा बना सकते हैं। तो ये अब सूख गया है, इस पर मैं कलर कर लेती हूँ। तो अब ये बिल्कुल नहीं हिलेगा। तो ये हो गई है डॉल भी मेरी रेडी। तो ये सब हो गई हैं रेडी। अब इसके पैर बनने बाकी हैं, तो पैर के लिए हम ये डोरी ले रहे हैं, फेविक्रिल ले रही हूँ मैं, ये आ, क्ले है। तो इस तरह से इसमें आते हैं दो, इनको जोड़ना होता है, दोनों को मिलाना होता है अच्छे से मिक्सिंग। और इस तरह से मैंने इसके पैर बना दिए हैं। आप वॉल पुट्टी से भी बना सकते हैं। तो इस तरह से नीचे फेविकोल या फिर ग्लूगन की मदद से जोड़ देना है और ये हो गई है रेडी। इसमें कलर कर देना। तो दोस्तों अब हम अपना झूला तैयार कर लेते हैं। तो ये लकड़ी है करीब करीब डेढ़ फुट लंबी है और सिर्फ दो तीन इंच चौड़ी है और इसको कलर करके हम सुंदर बना लेंगे और फिर हम रस्सी की मदद से इसको लटकाएंगे, यानी इसका झूला बनाएंगे। इस तरह से दोनों साइड से जो है हम इसको रस्सी की मदद से झूला बना लेंगे। तो मैं ये जो मेरा पुराना वाला है इसी को मैंने रीपेंट कर दिया है और ये मेरी पुरानी dolls हैं, इनको भी मैंने पेंट कर दिया है और ये वाली नई बनी है। तो एक मैंने आपको बनाकर दिखाई है, बाकी मेरी सब पुरानी है। तो इस तरह से आप ये dolls बना सकते हैं और ये बारिशों में ख़राब भी नहीं होंगी। तो देखिए अगर आपने चिपकाना है ना तो यहाँ पर ग्लू गन या फिर जो फेविकोल मरीन वाला आता है ना, जो पानी में ख़राब नहीं होता फेविकोल, उससे आप चिपका सकते हैं। दोस्तों dolls बनाने के बाद egg carton जो है बच गया था, तो ये फिर टेडी बियर और ये tortoise बन गया उसमें, और ये भी बारिश में ख़राब नहीं होगा, बारिश में रख सकते हैं। और ये मेरी dolls बन के रेडी हैं, अपने झूले पे बैठ गई हैं नहा धोकर, यानी कि फिर से रीपेंट होकर बहुत ही सुंदर लग रही हैं। तो अब फिर से इसका करीब करीब एक डेढ़ साल पेंट चल जाएगा और ये मेरी garden की सुंदरता बढ़ाने के लिए रेडी है। इसका एक पैर मैं लगाना भूल ही गई, तो मैं इसको फिर से लगा दूँगी। और इस तरह से ये मेरा काम आज का पूरा हुआ। तो आपको कैसी लग रही हैं आप कमेंट करके ज़रूर बताएं।
और आप भी ज़रूर बनाएं। और आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक ज़रूर करें। मेरे चैनल पे नए हैं, पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी इसे प्लीज़ ज़रूर करें। मिलती हूँ आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए bye bye, happy gardening and keep gardening. और ये मेरी सारी जो बास्केट्स मैंने रेडी की थी।